Hello friends, welcome to our channel Crypto with Vishal. आज के वीडियो में करेंगे गाइस बिटकॉइन का एनालिसिस। इसके अलावा डे 16 है हमारा डेली 50 डॉलर बिटकॉइन बाय करने का, उसको बाय करेंगे। नया वीक स्टार्ट हुआ है और इस वीक में दो बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट हैं जो पूरे के पूरे crypto करेंसी मार्केट को चेंज कर सकते हैं। वो क्या इवेंट्स हैं उसके बारे में बात करेंगे। वजीरेक्स का जो हैक हुआ था करंटली उसका कोई अपडेट है नहीं, कल हम लोगों ने डिटेल लेवल में उसमें बात कर ली थी और उसके बाद से अब तक कोई भी ऐसा इंपॉर्टेंट अपडेट नहीं है जिसको हम लोगों को यहाँ पे डिस्कस करना है। तो सबसे पहले चलते हैं crypto एनालिस्ट पे। Market cap 2.3% up, volume surprisingly 30.3% down है यहाँ पे। नॉर्मली जब नया वीक स्टार्ट होता है तो हमें वॉल्यूम अप होता हुआ देखने को मिलता है, पर इस बार ट्रंप की वजह से जो ट्रंप ने बिटकॉइन कॉन्फ्रेंस हुआ था, कल हमने डिटेल में उसको डिस्कस किया था, तो वीकेंड में वॉल्यूम बढ़ गया था और इस चक्कर में जो नया वीक हुआ है वहां पे इतना हमें वॉल्यूम में स्पाइक होता हुआ देखने को नहीं मिला है। इनफ्लो का कोई डेटा रात बारह बजे से अब तक नहीं आया। कल के दिन हमें एक इनफ्लो का डेटा देखने को मिला था 1056 बीटीसी का। Fear and greed index extreme greed की तरफ जा रहा है, 74 ग्रीड में हम। पिछले एक घंटे के सेंटीमेंट्स बाय की तरफ हैं, हीट मैप बिल्कुल हरा। BTC 2.48% up, Ethereum 3.48% up यहाँ पे चल रहा है। सोलाना ने फिर से 193, 194 के लेवल को यहाँ पे क्लेम किया। एक क्वेश्चन जो कई यूजर्स का आता है रिगार्डिंग सेलेस्टिया कि सेलेस्टिया को लेके क्या मैं भी बुलिश हूँ, प्राइस उसका इतना क्रैश हो गया, तो बिल्कुल मैं बुलिश हूँ। प्राइस इतने पंप के बाद थोड़ा बहुत अगर नीचे आया भी नहीं कि थोड़े बहुत से काफ़ी नीचे आ गया, पर अभी भी मैं बुलिश हूँ। इस बार इस बुल रन में कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिसको लेके मैं एक्सट्रीम बुलिश हूँ, जिसमें से एक है सोलाना। सोलाना को हम लोग क्रैश के टाइम से देख रहे हैं, प्राइस मूव हुआ है, शायद कुछ बड़ा हो नहीं, तो सोलाना को हम लोग उस टाइम से ले रहे हैं जब सोलाना क्रैश हो के एक ज़माने में थर्टीन डॉलर पे आ गया हुआ था, उसके बाद भी हमने बाई किया था। सोलाना ने ऑलरेडी काफ़ी अच्छा रिटर्न दे दिया हुआ है। इसके अलावा टॉन कॉइन को लेके मैं काफ़ी ज़्यादा बुलिश हूँ और अब मैंने इस चीज़ के बारे में आपको बोला भी है। सेलेस्टिया है और उसके अलावा है पाइथ नेटवर्क, जिसको लेके इस बार मुझे उम्मीद है ये प्रोजेक्ट्स में कुछ बड़ा मूव होता हुआ हमें इस बुल रन में देखने को मिल सकता है। और इथीरियम के नैरेटिव तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे है ही है। सबसे पहले चलते हैं जो डेली हमारा फिफ्टी डॉलर बाय करने का उसे बाय करते हैं। उससे पहले एक बार देखते हैं क्या करंटली चल रहा है। तो अगर आप अभी देखोगे, अभी तक हमें टोटल यहाँ पे seven point one eight one four percent का प्रॉफिट हो रहा है और हमारी जो बिटकॉइन की एवरेज बाइंग है वो है sixty four thousand seven forty three की। अब जैसे ही ये फिफ्टी डॉलर का बाय करूंगा, प्राइस बहुत हाई है, मार्केट प्राइस पे ही हम ले रहे हैं, तो ये मेरे ख्याल से sixty five, sixty five thousand के नियर अबाउट जो है यहाँ पे पहुंच गया होगा। एक बार रीलोड करके देख लेते हैं, कई बार ना प्राइस अपडेट नहीं होता बिंगेक्स के ऊपर। आते हैं इधर, हाँ अपडेट हुआ नहीं है यहाँ पे, जो भी होगा मैं आप लोगों को बता दूंगा यहाँ पे। तो सोलह दिन हो गए बाय करते हुए। इसके अलावा तीन दिन बचे हैं यहाँ पे जो बिंगेक्स का ऑफर चल रहा था हमारा। अगर आप मेरे रेफरल लिंक के थ्रू जाते हैं, जिसमें से केवाईसी वेरिफिकेशन पे बोनस है, फर्स्ट डिपॉजिट पे आपको बोनस है, तो ये लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, आप देख लीजिएगा। कंडीशन ये है यहाँ पे इस चीज़ की। अच्छा ये कंप्लीट हो गया हुआ है ये वाला, ये शायद लोगों को मिल गए होंगे फिफ्टी डॉलर का जो बोनस है, इसलिए कंप्लीटेड हो गया यहाँ पे। तो बाकी के ऑफर अभी यहाँ पे चल रहे हैं, तो इसको लेके आप इनका फ़ायदा उठा सकते हैं। तीन दिन बचे हैं। कंडीशन ये है कि जो रेफरल में आपको लिंक मिलेगा बिंगएक्स का, वहाँ से आपको ज्वाइन करना है। सारी चीज़ें वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएंगी। बिटकॉइन की क्या जो ईटीएफ की अगर हम लोग देखेंगे, छब्बीस तारीख तक का डेटा है, आज फिर से स्टार्ट होगा। तो इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हम लोगों ने डिस्कस भी की थी कि इथीरियम के ईटीएफ के बाद क्या हो रहा है, बिटकॉइन के ईटीएफ में वॉल्यूम कम होता हुआ देखने को मिल रहा है। ब्लैक रॉक तेईस तेईस मिलियन का बाय किया है। इसके अलावा अगर आप फिडेलिटी की बात करेंगे 4.3 मिलियन का बाय करा है। तो सबका डेटा कम होता जा रहा है यहाँ पे धीरे धीरे। क्यों? क्योंकि डेटा अब शिफ्ट हो रहा है यहाँ पे इथीरियम की तरफ। इथीरियम का अगर आप देखोगे नेट नेगेटिव ही है अभी भी। क्यों? क्योंकि ग्रे स्केल यहाँ पे जबरदस्त सेल आउट कर रहा है। फिर भी अगर आप देखोगे तो ब्लैक रॉक ने 47 मिलियन डॉलर के यहाँ पे इथीरियम ईटीएफ के तो इथीरियम बाय करे हैं। फिडेलिटी की बाय कर बात करोगे 39.3 मिलियन के बाय हुए हैं। बिटवाइज की बात करोगे तो 60 मिलियन के बाय हुए हैं। इथीरियम को लेके मैं बहुत ज़्यादा बुलिश हूँ। इसका एक सबसे बड़ा रीज़न है कि ये जो आपको ग्रे स्केल का नंबर दिख रहा है, ये टोटल इनके पास नाइन नाइन बिलियन डॉलर के टोटल इथीरियम है, ना नौ साढ़े नौ बिलियन की है, उसमें से डेढ़ बिलियन डॉलर जो है ऑलरेडी यहाँ पे आ चुका है। तो अभी थोड़ी जल्दी आपको जो इथीरियम की सेलिंग है ना ग्रे स्केल के थ्रू, वो आपको कम होती हुई यहाँ पे देखने को मिलेगी और वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है यहाँ पे बाकी जो बाकी प्लेयर्स हैं उनके लिए कि उनका जो डेटा आएगा वहाँ से आपको इथीरियम अब यहाँ पे पॉजिटिव दिखाई देगा, तो वहाँ से इथीरियम में एक मोमेंटम आपको देखने को मिल सकता है। तो अच्छा है ग्रे स्केल यहाँ पे जल्दी जल्दी सेल आउट कर रहा है, जितना कम ग्रे स्केल के पास होगा सेलिंग कम हो जाएगी, तो इथीरियम में काफ़ी बुलिश मोमेंटम की मुझे उम्मीद है यहाँ पे। इस बीच हो सकता है कि एक थोड़ा बहुत क्रैश देखने को मिल जाए, पर अगर इथीरियम आप लोगों ने नहीं लिए हैं, इकतीस हज़ार पे था तभी मैं आपको बोल रहा था छोटी छोटी पोजीशन जो है आप यहाँ पे बना सकते हो। इस वीक में क्या होने वाला है, एक तो होने वाली है एफओएमसी की मीटिंग, पॉवेल की स्पीच है, जॉब रिपोर्ट आने वाली है और कई बड़ी कंपनीज की अर्निंग रिपोर्ट भी आने वाली है। लास्ट वीक हम लोगों ने देखा था यूएस मार्केट क्रैश हुआ था अर्निंग रिपोर्ट्स के बाद, वो भी इस वीक बड़ी कंपनीज की आने वाली है, तो वो बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा वहां पे। अगर फिर से कुछ गड़बड़ होता है तो ऑब्वियसली बात है उसका इंपैक्ट आपको crypto करेंसी मार्केट में भी पड़ता हुआ देखने को मिल सकता है। पहला बड़ा अपडेट जो होने वाला है वो है एफओएमसी की मीटिंग तीस इकतीस को। यहाँ पे हर बार एफओएमसी की मीटिंग से पहले ही हम लोग इस चीज़ के बारे में बात कर लेते हैं कि इस बार क्या होने वाला है। अगर आप देखोगे डेटा के अकॉर्डिंग तो 95.9% चांसेस हैं कि रेट कट नहीं होगा यहाँ पे। मैं जुलाई की यहाँ पे बात कर रहा हूँ, पर जो सितंबर में होने वाली है ये वाली, इसमें अगर आप जाओगे तो 85.8% चांसेस है कि रेट कट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। मैं आपको थोड़ी सी एक अलग एंगल से चीजें बता रहा हूं। यहाँ पे यूएस में होने वाले हैं इलेक्शन, और देखो दो चीजें होती हैं यहाँ पे, हीरो बनने का मौका ना वो इस बार है।
अगर जुलाई में रेट कट हो जाता है, जो अगर आप देखोगे तो इसके चांसेस नहीं है, लेकिन अगर सरप्राइजिंगली रेट कट हो जाता है इस बार, तो आपको स्टॉक मार्केट और crypto करेंसी मार्केट में एक ज़बरदस्त रैली देखने को मिलेगी। अब वो रैली सस्टेन हो पाएगी नहीं हो पाएगी वो अलग है, पर पंप आपको ज़बरदस्त वाला जो है यहाँ पे देखने को मिलेगा। बिटकॉइन अपना नया ऑल टाइम हाई बना लेगा अगर रेट कट जुलाई में होती है, चांसेस नहीं है। लेकिन मैं आपको क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यूएस में इलेक्शन और ये ना हीरो बनने के मोमेंट होते हैं। एक ऐसा, एक ऐसा आ सकता है यहाँ पे टाइम जो पूरे के पूरे इलेक्शन को बदल सकता है, उसमें से एक ही इंपॉर्टेंट चीज हो सकती है अगर रेट कट यहाँ पे हो गया तो। सितंबर में तो सबको उम्मीद है, पर जुलाई में किसी को उम्मीद नहीं है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे कि इस बार कोई बड़ा रेट कट में अपडेट आ गया तो फिर आपको चीज़ें बदलती हुई देखने को मिल जाएंगी यहाँ पे। तो वो जैसे ही आएगा और इसके बाद हम आपको पता ही है पॉवेल की स्पीच आती है, पॉवेल उसमें क्या बोलेंगे क्या नहीं बोलेंगे, तो वो सब चीज़ों का इंपैक्ट आपको मार्केट पे देखने को मिलेगा। एक बार बिटकॉइन के चार्ट की तरफ चलते हैं, फिर एक और अपडेट है उसको डिस्कस करते हैं। तो करंटली अगर हम लोग देखेंगे तो 69,350 पे बिटकॉइन जो है यहाँ पे चल रहा है। सपोर्ट की बात करेंगे तो ऑलमोस्ट सपोर्ट लेवल पे ही है, 68,329 पे करंटली यहाँ पे सपोर्ट है, और उसके बाद जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो है यहाँ पे 67,800 की रेंज में। इंपॉर्टेंट क्या है, ये हमने ये जब वीक लास्ट स्टार्ट हुआ था हमने तब भी बोली थी कि मंथली कैंडल क्लोज होने वाली है। 29 तारीख है, 30 31, तो मंथली कैंडल क्लोज होने वाली है और मंथली कैंडल बहुत क्रिटिकल जगह पे है। वो क्रिटिकल क्यों है ये देखो, अगर आप देखोगे 2017 में जब बिटकॉइन ने अपने लास्ट ऑल टाइम हाई को मंथली कैंडल में यहां पे ब्रेक करने की कोशिश करी, ये ध्यान रखना कैंडल इससे ऊपर बननी जरूरी है, अपने ऑल टाइम हाई से ऊपर जब क्लोज किया तो उसके बाद देखो क्या हुआ, कहां से कहां पहुंचा है। अगर मैं आपको प्राइस वाइज बताऊं, ये देख रहे हो 1264% पंप। मेरे को तो पता भी नहीं अगर इतना पंप आ गया दोबारा तो बिटकॉइन का प्राइस यहां पे कहां जाएगा, ठीक है। अच्छा दूसरी चीज, जब 2020 में लास्ट जो अपना ऑल टाइम हाई था बिटकॉइन ने उसको ब्रेक किया मंथली कैंडल क्लोज में किया, तो क्या हुआ यहां पे बिटकॉइन के प्राइस में इसके बाद हमें एक रैली देखने को मिले 234% की। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम लोग फिर से ना उसी जगह के नियर अबाउट हैं यहाँ पे, ये जगह। अगर बिटकॉइन इस बार इससे ऊपर अपनी मंथली कैंडल क्लोज करता है, सेफर साइड में बोलता हूं 70,000 के ऊपर मंथली कैंडल अगर यहां पे क्लोज होती हुई देखने को मिलती है तो चीजें हमें बदलती हुई देखने को मिल सकती हैं।
वीकली कैंडल में भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे, वो तो खैर अभी बनी नहीं है, अगले वीक में हमें पता चलेगा। वीकली कैंडल भी अगर आप यहाँ पे देखोगे हमारी ढंग से कभी लास्ट ऑल टाइम हाई के ऊपर बनी ही नहीं है, तो इस लिहाज से ये मंथली कैंडल भी बहुत इंपॉर्टेंट हमारी होने वाली है, किस तरीके से ये मंथली कैंडल जो है हमारी यहाँ पे क्लोज होती है। ऑब्वियस सी बात है, जो चीज़ें में चीज़ों में चेंज होने वाला है वो अगले दो तीन महीने के अंदर आपको चीज़ें काफ़ी ज़्यादा बदलती हुई देखने को मिलेंगी crypto करेंसी मार्केट के अंदर। जो इतने टाइम से हम लोग डंप देख रहे हैं वो डंप आपको काफ़ी चीज़ों को रिकवरी करता हुआ देखने को मिलेगा और उसके बाद चीज़ें चेंज होती देखने को मिलेंगी। और यूएस में इलेक्शन भी हैं, ट्रंप एक अलग जोन में यहाँ पे बैठे हैं, पर अगर ऑपोजिशन को इस टाइम पे ट्रंप को पीछे करना है तो सबसे पहला काम रेट कट जो है यहाँ पे एफओएमसी मीटिंग में करनी पड़ेगी। तो क्या होगा, क्या डेटा आएगा निकल के, वो तो जब एक्चुअल में एफओएमसी की मीटिंग होगी उसके बाद पता चलेगा। सारे अपडेट्स आपको रेगुलर जिस तरीके से हर बार टेलीग्राम पे मिलते हैं वो मिलते रहेंगे। जब भी पॉवेल की स्पीच खत्म हो जाएगी, क्या पॉवेल ने बोला है, चाहे वो रात डेढ़ बजे हो दो बजे हो, हम लोग एक शॉर्ट वीडियो के थ्रू उसको डिस्कस कर लेते हैं, या फिर टेलीग्राम पे मैं एक शॉर्ट नोट करके आपको लोगों को अपडेट करता हूं, तो वो जैसी होगा वो मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है इस वीक में कि क्या ये दोनों चीज़ों का रिजल्ट आता है, और अगर इन दोनों चीज़ों का पॉजिटिव रिजल्ट आता है तो आपको चीज़ें जो हैं crypto करेंसी मार्केट के अंदर बदलती हुई यहाँ पे देखने को मिल सकती हैं, जिसका काफ़ी टाइम से हम लोग यहाँ पे इंतज़ार कर रहे थे। चलते चलते एक बार देख भी लेते हैं कि अपना क्या एवरेज बाइंग यहाँ पे चल रही होगी। थोड़ा लेट जो है बिंगएक्स के ऊपर डेटा अपडेट होता है ये, तो वही जैसा कि मैंने बोला 65,000 का हमारे पास करेंटली बिटकॉइन है भी यहाँ पे, और 69,000 पे करेंटली बिटकॉइन जो है यहाँ पे चल रहा है। अगले छः महीने तक हम लोग बाय करने वाले हैं, देखेंगे इसके बाद कितना अब हम लोगों को जो है प्रॉफिट यहाँ पे होता है। करंटली अब तक अगर मैं देखूँ तो मैं करीब 800 डॉलर का बिटकॉइन जो है यहाँ पे बाय कर चुका हूँ। तो ये था गाइस अपडेट करंटली जो चल रहा है crypto करेंसी मार्केट में। वजीरेक्स को लेके अगर कोई अपडेट आता है तो वो मैं आप लोगों को टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, या कुछ इंपॉर्टेंट होगा तो उसको डेडिकेटेड वीडियो बना के भी डिस्कस कर लेंगे। इसके अलावा जो हम लोग फ्यूचर ट्रेडिंग का ग्रुप स्टार्ट करने वाले थे जहाँ पे फ्री में आपको सिग्नल मिलने वाले हैं, वो भी ऑलमोस्ट काफ़ी हद तक काम हो गया हुआ है, ट्रेडर्स फाइनलाइज हो गए हुए हैं। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि इस वीक में वो चैनल भी हमारा टेलीग्राम के ऊपर एक्टिव हो जाएगा, जहां से आप लोगों को फ्री ट्रेडिंग के सिग्नल्स जो हैं मिल सकेंगे। तो वीडियो पसंद आया इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। crypto करेंसी मार्केट के रेगुलर अपडेट्स के लिए टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करके रखिएगा, उसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। Thank you friends.